Hello traders, trap trading के कॉन्सेप्ट को आज के वीडियो में बहुत अच्छी तरह से हमने क्लियर करने की कोशिश की है। आज के वीडियो में हमने क्लास के अंदर एक एग्जांपल लिया था I N J U S D T का। इसमें एक fake breakout जो चार्ट अभी है इस वक्त आपके सामने, प्राइस ने एक fake breakout अपसाइड की तरफ दिखाया और यहाँ से जब हम क्लास के अंदर एनालिसिस कर रहे हैं तो ये एक fake breakout था। fake breakout के बाद में वापस से प्राइस फिर हमारा नीचे की तरफ आना है, इस तरह के एनालिसिस थे। तो क्या वाकई में प्राइस हमारा नीचे की तरफ आया या जिस चार्ट पर हम fake breakout हमने फाइंड किया, क्या वाकई में ये fake breakout था, और अगर था तो इस तरह के फेक ब्रेकआउट्स हम लोग कैसे समझ सकते हैं, कैसे इसे हम ट्रेड कर सकते हैं, एक्चुअली में कैसे ट्रेड कर सकते हैं। क्योंकि ज़्यादातर आप देखोगे जो भी आपको ट्रैप या फेक दिखा रहा है, फेक ब्रेकआउट्स वगैरह दिखा रहा है, तो ये मार्केट चल जाने के बाद में बहुत अच्छी तरह से दिखा देते हैं कि यहाँ पर ऐसा हुआ तो हम लोग यहाँ पर ऐसा कर सकते थे, या यहाँ पर एंट्री हो सकती थी, या stop loss. Actually live market में क्लास के दौरान ये सारी चीज़ें चल रही थी और लाइव मार्केट में ही क्लास में ही हम ये सारी चीज़ें डिस्कस कर रहे हैं। तो I think जब इस वीडियो को आप देखोगे तो इसमें और ज़्यादा कॉन्फिडेंस आपको आएगा। वीडियो अगर अच्छा लगता है तो उसको ज़रूर से ज़रूर लाइक कीजिएगा और चैनल पर अगर आप पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अपना एक टेलीग्राम चैनल है, टेलीग्राम ग्रुप है, आप लोग उस टेलीग्राम ग्रुप को भी ज्वाइन कर सकते हो। कई सारी अपडेट्स होते हैं जो टेलीग्राम ग्रुप के थ्रू हम आप लोगों तक शेयर करने की कोशिश करते रहते हैं। सो thanks and start करते हैं आज का एक क्लास रिकॉर्डिंग सेशन। जितने भी चैप्टर्स हम एक एक करके आप लोगों को पढ़ाते जा रहे हैं उन सभी को बहुत फोकस के साथ दिमाग में रखिएगा, मतलब उनकी प्रैक्टिस कंटिन्यू करते रहिएगा। ऐसा नहीं है कि अगर हम कोई एक चैप्टर आपको पढ़ा रहे हैं तो फिर आप नेक्स्ट चैप्टर पढ़ाने के बाद में पिछला चैप्टर भूल जाओ, प्रैक्टिस कंटिन्यू रखना। आज जो चीज़ हम लोग देखेंगे एक तरह, तरह से एक ट्रैप देखते हैं। trap trading को किस तरह से हम लोग पहचान सकते हैं, एक पॉसिबिलिटीज़ क्या बन सकती हैं। हंड्रेड परसेंट तो कहाँ पर ट्रैप हो रहा है, क्या हो रहा है, मतलब इसके ऊपर तो बहुत सारा एक, एक तरह से हम लोग कह सकते हैं कि भ्रांतियाँ हैं, क्योंकि सभी का अपना अपना मेथड होता है। हो सकता है मेरे लिए जो ट्रैप हो वो किसी के लिए उसका अपना एंट्री का पैटर्न। जस्ट अ मिनट, जब बात आती है ट्रैप्स की, असल में ये कोई छोटी मोटी चीज़ नहीं होती। ट्रैप हमें एक लाइन में आपको बता दूँ और समझ जाओ, उसके लिए बहुत ज़रूरी होता है जब हम लोग एक, क्योंकि ट्रैप का मतलब हो गया ना फिर एक नेक्स्ट लेवल पर जा कर के हम लोग डिस्कशन कर रहे हैं या कोई भी काम कर रहे हैं वो नेक्स्ट लेवल पर। नेक्स्ट लेवल अगर हम बोल रहे हैं तो नेक्स्ट लेवल का मतलब ये हुआ कि प्रीवियस जितने भी लेवल्स वो सारे के सारे हमने समझ लिए हैं। एक ये होता है कि हम आपको समझाते चले जा रहे हैं कि ये ऐसे होता है, दूसरे में चले आए तो फिर ये कुछ बुलिश बुलिश पैटर्न्स बन रहे हैं, बेरिश पैटर्न्स, जस्ट लाइक जितने भी पैटर्न्स अभी तक हमने आपको बताया तो एक एक करके हम क्लियर करते चले जा रहे हैं। आप सुन रहे हो और हम बोल रहे हैं, मेरी बकबक खत्म, आपका सुनना खत्म, अपने अपने घर पर सब लोग। इसका जस्ट अपोजिट अगर हम कोई भी चीज़ आपको बता रहे हो और आप उसकी प्रैक्टिस कंटिन्यू कर रहे हो तो जो भी कॉन्सेप्ट हम बता रहे हैं ना उस कॉन्सेप्ट को समझना और उसको सुनना, सुनना अलग हो गया और समझना अलग हो गया। मेरे कहने का मतलब है कि जब भी हम कोई चीज़ आपको बता रहे हैं ना तो उसको समझो। हो सकता है अगर हम आपसे trap trading के ऊपर आज जस्ट फॉर एग्जांपल आज अगर हम trap trading के ऊपर आपसे डिस्कशन कर रहे हैं तो हो सकता है प्रोबेबिलिटीज आर वेरी हाई कि आज जो हम आपको बताएं वो महज दो परसेंट हो। मतलब अगर सौ पॉइंट्स रख रख लें हम लोग किसी भी सब्जेक्ट के ऊपर, तो हो सकता है हम आज आपको trap trading के ऊपर जो बताएं वो महज दो पॉइंट हो, दो परसेंट हो। क्या चीज़ हम क्लियर करना चाह रहे हैं आपको? हम पॉसिबिलिटीज़ मान के चल रहे हैं कि वो दो परसेंट है, तो जो भी कॉन्सेप्ट हम आपको बता रहे हैं ना, उसे आपको और आगे की तरफ समझना होगा और उसे बढ़ाना होगा। तो जो चीज़ें हम जितनी बता रहे हैं वो सिर्फ उतनी ही नहीं है, एक्चुअली हो सकता है वो सिर्फ उसका एक छोटा सा सिरा एक पॉइंट हो, आप उसको और समझो और समझो और समझो और समझो, तो वो एक एक वो पूरा सार बनता है। समझ में आता है कि अरे ये तो कुछ नहीं था, ये तो और भी बड़ा सब्जेक्ट होता चला जा रहा है। क्लास शुरू करने से पहले ये चीज़ हम आपसे इसलिए डिस्कस कर रहे हैं कि जो भी चीज़ें हम आपको बताएंगे ना, ये मान करके चलना कि इसके आगे भी अभी बहुत कुछ है। तो जो भी चीज़ें हम बोलेंगे उसको ध्यान से सुनना, वरना हो सौ में से दो परसेंट हमें ये थोड़ा बहुत आता हो सकता है दो परसेंट भी ना आता हो। दो परसेंट हम आपको कोशिश करें बताने की और हम बता पाए आपको एक ही परसेंट, और आप तो बहुत अच्छे लिसनर हो, समझ में आता है, क्योंकि लेट के बैठ के कोई खाते पीते जो भी महसूस होता है हमको कि बहुत रिलैक्स होकर के सब लोग देखते हैं। दो परसेंट हमें आता है, हम एक ही परसेंट आपको बता पाएंगे और एक परसेंट की जगह हो सकता है आपको ज़ीरो पॉइंट फाइव ज़ीरो या ज़ीरो पॉइंट फोर ज़ीरो परसेंट आपको समझ में आए। तो जितना समझोगे हो सकता है लाइव मार्केट में उसका उसका आधा ही बचे आपके पास। तो जो भी बातें हम बोल रहे हैं ना, हम कोशिश करेंगे अच्छी तरह से आपको क्लियर हो, लेकिन जितना आप समझ गए सिर्फ उतना ही नहीं, जब उसको आप लाइव मार्केट में प्रैक्टिस करोगे, कंटिन्यू करते रहोगे, कंटिन्यू करते रहोगे, तो समझ में आएगा नहीं जो बताया गया था ये उसका जस्ट एक छोटी छोटा सा पॉइंट था, ये भी आगे बहुत बड़ा है, कॉन्सेप्ट काफी बड़ा है। ठीक है, trap trading एक्चुअली होती क्या है? ट्रैप से बचने की जब हम लोग बात करें तो ये होता है कि हमने आपको कोई भी चीज़ बता दी, जैसे ये चार्ट चल रहा है हमारा आवरली टाइम फ्रेम है, हम ये मान करके चलें कि ये मेरे कुछ स्विंग पॉइंट्स हैं, ये ये लीजिए, ये मेरे स्विंग पॉइंट्स। प्राइस क्या कर रहा है, इस एक जगह से क्या मूव हो रहे हैं, इसको समझो। एक स्विंग यहाँ पर लगा, दूसरा स्विंग यहाँ पर लगा, तीसरा स्विंग यहाँ पर लगा। प्राइस अप साइड की तरफ मूव करने की कोशिश कर रहा है, हाई अप लो अप साइड की तरफ शिफ्ट हुए, यहाँ पर भी लो अप साइड की तरफ शिफ्ट हुए, यहाँ पर भी लो अप साइड की तरफ शिफ्ट हो रहे हैं। ये तो बुलिश मूवमेंट है। ओके, प्राइस ने यहाँ पर एक्चुअली एक स्विंग भी बनाया, क्योंकि ये वाला स्विंग डाउनफॉल आया और ये जो वॉल्यूम आई है हमारी, इसने एक प्रॉपर रेजिस्टेंस पॉइंट फॉर्म कर दिया। आगे चल करके मार्केट ने इसी जगह पर एक स्विंग बनाया और अभी प्राइस इस वाले स्विंग के ऊपर ट्रेड कर रही है। हमारी तरफ से ग्रीन सिग्नल है, जो चीज़ें हम देख रहे हैं हमारी तरफ से ग्रीन सिग्नल है कि हम अब इसमें अगर बाई साइड जाना चाहते हैं तो बाई साइड जा सकते हैं, या फिर अगर सेल साइड का मूवमेंट हो प्राइस बाई और फिर हम बाई नहीं करेंगे, मतलब कि मेरी तरफ से हंड्रेड परसेंट क्लियर है। अब, अब यहाँ पर आता है ट्रैप। देखिए इससे पहले ये वॉल्यूम, ये लेवल ड्राइंग, ये स्विंग और ये इंपॉर्टेंट कैंडल भी हमने मार्क की ना, ये क्यों मार्क की? ट्रैप को समझने से पहले अभी हमने जैसा बताया कि जितने भी आपके इससे पहले के पॉइंट्स वो क्लियर होने चाहिए, तो ये सारे पॉइंट्स आपके क्लियर होने चाहिए कि जो भी चीज़ें हम बता रहे हैं ना ये आपको क्लियर हो अच्छी तरह से।
जितने वीडियोस हमने आप लोगों को दे रखे हैं देखने के लिए, प्राइवेट वाले जो वीडियोस हैं, उन सारे वीडियोस को बहुत अच्छी तरह से समझना पड़ेगा आपको। कॉलिंग सेशन जो होने वाला है हम लोगों को, उस कॉलिंग सेशन पे जो भी डिस्कशन है वो सारे के सारे समझ में आने चाहिए, समझ के। अच्छा, अब हम लोग यहाँ से क्या कर सकते हैं, सारी चीज़ों को देखते हुए उससे मर्ज करते हुए हम लोग आगे की तरफ बढ़ रहे हैं। ठीक है, ये बाई साइड का सिम्टम दिखा रहा है। अब क्या हो सकता है कि प्राइस आपके अकॉर्डिंग बाई साइड में जाने की कोशिश करो, फिर यहाँ से गिर जाए नीचे, हो गया ट्रैप। आप अब बताइए, ये जो लोग बोलते हैं कि trap trading सिस्टम, ये ये ट्रैप है, ट्रैप को समझो, ट्रेड एग्जीक्यूट करो। कोई चांस बन रहा है कि यहाँ से मार्केट ट्रैप हो रही है, ट्रैप होने के बाद में सब बता देंगे। मतलब कि कोई भी आप किसी को भी देखो जा करके, जस्ट जस्ट सेकेंड, कोई भी किसी को भी देखो आप, अगर कोई आप लोगों को ट्रैप व्रैप के बारे में पढ़ा है तो पता है क्या करेगा, एक चार्ट ले लेगा। वो वो रनिंग नहीं है, वो बन चुका है चार्ट। अच्छा, अब बने हुए चार्ट पर कैसे देखिए ट्रैप समझा रहे हैं कि ये आपका एक सपोर्ट पॉइंट था, प्राइस नीचे निकला और देखिए इसने हमें ट्रैप कर लिया, और ट्रैप करने के बाद में मार्केट ऊपर चली गई। यहाँ से हम बाई कर लेते और यहाँ पर स्टॉप लॉस लगा देते और इस जगह पर अपने प्रॉफिट बुक कर सकते थे। एक्चुअली यहाँ पर लगा देते और ये कर सकते थे। मैं ना बहुत सारे लोगों को कंफ्यूज करके रखा हुआ है, ज़्यादा हम नहीं बोल रहे, हो सक अगर हम और खुल के बोले तो मतलब बर्बाद करके रखा हुआ है। ये कर सकते थे तो ऐसा हो जाता, अरे हो गया, वो जो होना था हो गया। हमें ये बताइए, लाइव मार्केट में अगर हमें समझना है, अगर कोई कोई भी स्क्रिप्ट हम ट्रेड करें तो एक्चुअली वहां पर ट्रैप है, ये किस तरह से समझेंगे? याद रखो, अभी जो चीज़ हम बता रहे हैं ना, ये तो रनिंग मार्केट है, हम रनिंग मार्केट में आपको एग्जांपल देंगे। अपकमिंग वीक में जो भी आप लोग ट्रेड एग्जीक्यूट करोगे और जो भी प्रैक्टिस आप करोगे ना, उसके चार्ट हमें रोज के रोज लाइव मार्केट में आप शेयर करोगे। जो भी हम प्रैक्टिस करने के लिए आपको देंगे लाइव मार्केट में, वो हमें शेयर करोगे। नेक्स्ट वीक हम उसका पूरा एक तरह से लाइव मार्केट में तो, में तो डिस्कशन लोग करेंगे ही, लाइव मार्केट में जो डिस्कस होगा। नेक्स्ट वीक जो अपनी क्लास होगी ना, उसमें भी वन टू वन डिस्कशन करके इस चीज़ को समझेंगे, क्योंकि this is very important. Actually ये इंपॉर्टेंट है। शुरुआत में ये काफ़ी टफ होती है और इसे अभी क्यों पढ़ाने का मेरा रीज़न क्या है, क्योंकि सारे कॉन्सेप्ट्स लगभग लगभग हमने आप लोगों के क्लियर किए हैं। अब हम लोग इस स्टेज में हैं, यहाँ पर जब हम लोग इसको समझ रहे हैं, तो जो भी चीज़ें हम बता रहे हैं उसको ध्यान से सुनना और लाइव मार्केट में डिस्कस करते रहना हमसे। देखिए, चार्ट्स भेज देना, क्वेश्चंस जो भी रहेंगे ना, क्वेश्चंस में बता देना आप। ये भी हो सकता है कि हम ट्रेड में बने हुए हैं, अब अगर हमारा ट्रेड चल रहा है ना, तो उस वक्त थोड़ा सा ये समझ लेना कि नहीं, अगर रिप्लाई नहीं है तो परेशान ना होना कि फिर मैसेज पे मैसेज आ रहे हैं, अरे बताइए, अरे ये करिए, नहीं। जब ट्रेड चल रहा होता है ना, उस बीच में फिर हम डिस्कशन नहीं करते हैं, क्योंकि फोकस दूसरी जगह होता है, ध्यान दूसरी जगह होता है। और ऐसा भी नहीं फिर आपने कोई क्वेश्चन किया, हमने बिना देखे बस यस नो ऐसे कर दिया। अगर कोई क्वेश्चन है तो उसको पढ़ना पड़ता है, टाइम देना पड़ता है। अगर कोई चार्ट आप भेज रहे हो तो चार्ट को पूरा री एनालाइज करना पड़ता है। हो सकता है एक बार या दो बार एनालाइज करें तो उसमें टाइम जाता है। अगर हम टाइम उधर देंगे तो हो सकता है मेरी ट्रेड पर से हमारा ध्यान हट जाए, या जो अपना हम काम करेंगे, मेरा अगर वीडियो बन रहा होगा तो हो सकता है उसमें डिस्टर्बेंस हो। मोरल ऑफ द स्टोरी, अगर हम अपने ट्रेड कर रहे हैं ना तो हो सकता है फिर आपको रिप्लाई ना मिले, थोड़ा सा वो वेट करना। लेकिन आपका काम इतना है कि जो भी हम काम करें, जो भी आज हम एक्सरसाइज करने के लिए देंगे ना, वो लाइव मार्केट में भेजना, क्योंकि इसका फ़ायदा तभी होगा। हमारे इधर से जवाब जाए ना जाए, लेकिन आपको सारा काम लाइव मार्केट में ही करना ना। सपोर्ट तो हमारा पूरा बना रहेगा आप लोगों के लिए। चलिए ये तो एक चीज़ हो गई। दीपक माइक म्यूट करिए अपना जरा। दीपक आवाज़ आ रही है आपको मेरी? दीपक सुन पा रहे हैं? आवाज़ नहीं आ रही आपकी। आनंद माइक म्यूट करिए।
हाँ सर हेलो।
हेलो।
आनंद, आनंद समझ में आ रहा है जो चीज़ें हम बोल रहे हैं?
यस
लास्ट वीक अभी जितने भी कॉन्सेप्ट हमने इससे पहले क्लियर किए वो सारे क्लियर हैं आपको?
यस सर, हम वो बाईस अक्टूबर वाले बैच के सर।
हाँ हाँ, सारे कॉन्सेप्ट क्लियर है ना एक करके?
हाँ सर।
हाँ ठीक है,
अभी प्रीवियस वीडियो नहीं देख पाया था जो आपने अभी Whatsapp पे दिया मुझे।
वो देख लीजिएगा, वो तो शायद अभी आपने मांगा था हमसे थोड़ी देर पहले मांगा था।
Yes sir.
हाँ उसको देख लीजिएगा आराम से। चलिए क्लियर है, आगे बढ़ते हैं। अब देखते हैं इसको। देखिए जब भी हम लोग ये समझने जा रहे हैं कि हमें अभी हमें ट्रैप्स को समझना है, तो एक बात अपने दिमाग में ये ये याद रख लेना कि अब हम लोग एक्चुअली में कुछ मतलब ऐसा करने जा रहे हैं कि जो वाकई में मेहनत वाला काम है। क्या हो रहा है, हमने ये चार्ट इसलिए मार्क किया हुआ है क्योंकि देखिए ये जो स्विंग आपका बना है ना, ये वाला पॉइंट, यहाँ से मार्केट ने अप साइड की तरफ के मूवमेंट आपके दिखाए थे। अभी देखिएगा इस जगह पर क्या हो सकता है, प्राइस में भी चांस है इस जगह से आपका डाउनफॉल दिखा दे, यहाँ से नीचे गिर जाए। ये रेजिस्टेंस ऑलरेडी हमने मार्क करके रखे हुए थे। अभी जब हम आपसे डिस्कस कर रहे थे तो प्राइस की कैंडल यहाँ कहीं थी और अभी धीरे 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 रिजेक्ट करके भी ये नीचे की तरफ आ गई है। ठीक है, इसको और हम लोग देख लेते हैं तो 50 मिनट का टाइम फ्रेम हम लगा लेंगे। इसने एक false breakout हमें दिखाया, ऊपर की तरफ ब्रेकआउट दिखाया और वापस देखिए इसमें एक रेड कैंडल बनी। हमारी एनालिसिस के अकॉर्डिंग ये एक false breakout दिखा रहा है। false breakout का मतलब ये होता है कि किसी भी लेवल को ब्रेक करने के बाद में हमारी एक्सपेक्टेशन होती है कि प्राइस के मूवमेंट अप साइड की तरफ के होंगे। हम लोग अपने सारे क्रिया कर लेते हैं, इसके ऊपर जो एक्शंस लेने होते हैं ले लेते हैं। प्राइस हमें ट्रैप कर लेता है। ट्रैप करने के बाद में हमारे लेवल के अंदर ये री एंटर हो जाती है मार्केट और हमारे जितने स्टॉप लॉसेस होते हैं जा चुके होते हैं। एक तरफ हम ये भी कहते हैं कि स्टॉप लॉस कंपलसरी, वो तो जाएगा ही जाएगा। दूसरी तरफ हम ये भी कह रहे हैं कि हमने ट्रैप किया, ट्रैप करने के बाद हमने स्टॉप लॉसेस को एक्चुअली काउंट किया है ना, स्टॉप लॉस में भी चांस है कि हमारा बच जाए। तो ये दो अलग अलग बातें हैं। क्या है, स्टॉप लॉस अगर जा भी सकता है और यहाँ पर हम लोग अपना स्टॉप लॉस बचा भी रहे हैं। देखिए इस कंडीशन में होता क्या है, हमारा ट्रेंड आइडेंटिफिकेशन ये एक बहुत बड़ा रोल प्ले हो, रोल प्ले करता है जब हम लोग देखने जा रहे हैं आपके ट्रैप को। ट्रेंड ट्रेंड आइडेंटिफिकेशन। अभी ट्रेंड आइडेंटिफिकेशन में ये होता है कि हम लोगों का व्यू एक्चुअली क्लियर होता है, क्या करना है, हमें बाई करना है या फिर हमें सेल करना है। इसको समझो। एक वीडियो है जो प्राइवेट वीडियोस में पूरी लिस्ट हमने आप लोगों को शेयर किया हुआ है ट्रेंड आइडेंटिफिकेशन करके। इसके साथ में स्टॉक्स जैसे हम लोगों के पास आ रहे हैं तो उन स्टॉक्स में भी ये सारी चीज़ें इनबिल्ट हैं, ट्रेंड आइडेंटिफाई है आप लोगों के ऑलरेडी। जैसे वीकली वाले स्टॉक हो गए, पीवीजेड वाला सिस्टम हो गया अपना, और जितने भी मेथड्स हैं हम लोग स्टॉक सिलेक्शन के लिए यूज़ करते हैं उसमें इनबिल्ट है, बाइंग करनी या फिर सेलिंग करनी है। एक कॉन्सेप्ट अगर हम लोग छोड़ दें बुलिश और बेरिश कॉन्टिन्यूएशन का, तो उसमें ये चीज़ थोड़ी सी हम लोग लिबर्टी लेकर के चलते हैं। अच्छा, ये दूसरा हो गया, बुलिश बेरिश कॉन्टिन्यूएशन को भी आप छोड़ दो क्योंकि उसमें भी ट्रेंड आइडेंटिफाई ही होगा आखिरी में। ऐसा नहीं है कि हम लोग बाइंग करनी है या फिर सेलिंग करनी है पता नहीं, और हम लोग उसमें बाई सेल कंटिन्यू कर रहे हैं। वापस से पहले पर आते हैं। अब मान लीजिए यहाँ पर हमने हम किसी एक ऐसे स्टॉक एनालाइज करें जिसको कि हमें सिर्फ शॉर्ट सेलिंग करनी है, सिर्फ हमें शॉर्ट सेलिंग करनी है और प्राइस यहाँ से क्या हो रहा है ना, बाई हो रहा है, बाई दिखा रहा है। अब देखिए यहाँ पर समझ में आएगा कि हमें एक्चुअली करनी तो शॉर्ट सेलिंग है और प्राइस हमारा दिखा रहा है यहाँ से बाई, और ये वाला जो हमारी दो लाइंस हैं, इन लाइंस को हम क्या बोल सकते हैं, ये मेरे पॉइंट ऑफ एक्शंस हैं। इस जगह से हमें करना, जो भी मूवमेंट या जो भी एक्सरसाइज हमें करनी है वो इस जगह से ही करनी है, यहाँ से अपने पॉइंट ऑफ एक्शन के पास से। क्या करना है, हमें सेल करना है, हमारे पास हमारे पॉइंट ऑफ एक्शंस हैं। अब प्राइस इस जगह पर कहीं मूव कर रहा है। अब देखिए पॉसिबिलिटीज क्या बन रही हैं। हो सकता है कि प्राइस हमारा अपसाइड की तरफ चला जाए, जा रहा है तो जाने दो, हमें मतलब नहीं है उससे। समझ में आ रहा है ना? अगर प्राइस हमारा अपसाइड की तरफ जा रहा है तो फिर चले जाने दो, क्योंकि ये मेरा एक रेजिस्टेंस एरिया है और इस रेजिस्टेंस को मार्केट ने अपसाइड की तरफ ब्रेक किया, ऊपर की तरफ रेजिस्टेंस ब्रेक किया ना। अगर मार्केट को अपसाइड की तरफ जाना है तो इसे क्या करना होगा, हमारे किसी भी रेजिस्टेंस को मार्केट ब्रेक करके ही ये अपसाइड की तरफ जाती है। अगर इस ऊपर की तरफ जाना है तो ये रेजिस्टेंस को ब्रेक करेगी और ये अपसाइड की तरफ जाएगी इस तरह से। अगर इसने अपने रेजिस्टेंस को प्रोटेक्ट करना शुरू कर दिया, मार्केट नीचे नीचे, वापस से प्राइस अगर हमारे रेजिस्टेंस जोन में आई, अगर हमारे रेजिस्टेंस जोन में आई तो ये एक तरह की वीकनेस होती है। यहां से क्या हो रहा है, रेजिस्टेंस और ये रेजिस्टेंस, इसके दिखा दी इसने ब्रेकआउट, ठीक है, जाने दो, हमें शॉर्ट सेलिंग करनी है ना, अभी हमने जैसा बताया था। अब मार्केट क्या कर रही है, ऊपर की तरफ ड्रामा दिखा रही है। इसने कई लोगों को यहाँ पर ट्रैप किया कि देखो हम बाई हो रहे हैं, हमें बाई कर लो, और यहाँ पर हो सकता है थोड़ी देर तक होल्ड करे, बाई करवाए। अगर वापस से प्राइस हमारा हमारी इस वाली रेंज के अंदर आया तो ये अपने प्रीवियस सपोर्ट तक रेड कैंडल में डाउन मूव दिखा सकता है। इसको कहते हैं हम लोग ट्रैप। जब इस तरह के कॉन्सेप्ट हम लोग पढ़ रहे होते हैं तो इसमें एक चीज़ ये आती है, हम लोगों को सेक्रीफाइस करना पड़ता है काफ़ी कुछ। मतलब प्राइस हमारा अप साइड की तरफ जा रहा है और ऐसे में क्या लगेगा ना कि यार प्राइस तो ऊपर जा रहा है और हम यहाँ पर लेकर के बैठे हुए हैं, ट्रैप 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 क्या है, मार्केट ऊपर जा रहा है, बेवकूफ़ों की तरह हम सेल करने के लिए बैठे हुए हैं, बाई कर लो ना फटाक से। नहीं, नहीं करना भाई, हो सकता है प्राइस ऊपर जाओ, बड़ा बड़ी बड़ी कैंडल्स बना दे हाई, हम लोग ये नहीं सोचेंगे चल जाने के बाद में कि तो चल गई, अब क्या। हाँ, कहीं हम लोग ऐसा तो नहीं जो कर रहे थे गलत कर रहे थे, नहीं, हम लोग कुछ गलत नहीं कर रहे हैं, हम सिर्फ जो हम करना चाह रहे हैं उसके इंडिकेशन के लिए बैठे हुए हैं। अगर उस तरह से मार्केट हमें इंडिकेट नहीं करेगी ना तो हम काम नहीं करेंगे। जैसे ही अभी भी हम कह रहे हैं प्राइस अगर रेंज के अंदर आई तो जितने भी स्टॉप लॉसेस लगे हुए हैं ना, सारे के सारे स्टॉप लॉस अपने होंगे, ये हमारे स्टॉप लॉस स्टॉप लॉस होंगे जो कि हम लोग लेंगे। चांसेस हमें बहुत कम लग रहा है कि मार्केट ऊपर की तरफ जाएगी, ये एक ट्रैप है एक तरह से, और मार्केट को डाउन साइड की तरफ ही आना है, समझ गए। अब हम लोग यहाँ से एक दूसरा एग्जाम्पल लेते हैं, देखिए इसको हम लोग देखते रहेंगे, देखेंगे। एम के आर का चार्ट लेते हैं। एम के आर में देखिए अपने दो लेवल्स इसमें ड्रॉ कर रखे हैं हमने, सपोर्ट, सपोर्ट, ऊपर के रेजिस्टेंस पॉइंट है, ये कुछ शॉर्ट टर्म रेजिस्टेंस बन रहे हैं, ये हमने डिलीट किया हुआ। अभी देखिए ये कुछ सपोर्ट है, वन टू थ्री, ये फोर। आवरली टाइम फ्रेम पर आप आ जाओ, देखिए है कि एक्चुअली ये हमारे कुछ सपोर्ट पॉइंट्स बन रहे हैं, ये सपोर्ट पॉइंट्स। एक लाइन अगर हम यहाँ पर और डाल दें तो ये देखिए ये सपोर्ट एरियाज हैं। ये सपोर्ट क्या बन रहे हैं ना, ये हमारे पॉइंट ऑफ एक्शंस हैं। आप लोगों को बहुत सारी चीज़ें जैसे फॉलोइंग रोज हमने पढ़ाया है, वी एस ए पढ़ा रखा है और डिक्रीजिंग लोज पढ़ा रखे हैं, बुलिश बेरिश कॉन्ट्रैक्शंस पढ़ा रखे हैं। ये सारा जितने भी कॉन्सेप्ट हम आपको बता बताए हुए हैं, इन सारे कॉन्सेप्ट्स का काम क्या है, एक पॉइंट ऑफ एक्शन पर ला करके हमें ये मेथड्स छोड़ देते हैं। अब यहाँ पर हमें करना है क्या है, हमें ट्रेड एग्जीक्यूशन करना है, हमें वेट करना है, हमें ट्रैप्स देखने, जो भी करना है। अब हम देखेंगे, ये हमें ये हमें रीड करना पड़ेगा। मेरे पॉइंट ऑफ एक्शन ये वाले निकल के आ रहे हैं, फर्क नहीं पड़ता ये आपने कौन से मेथड से ड्रॉ किया है, फर्क इस बात से पड़ेगा कि ये लेवल्स हैं कैसे। क्या जो लेवल हम अपने मेथड्स के अकॉर्डिंग, जिस भी मेथड के अकॉर्डिंग अपने लेवल्स हम ड्रॉ करें, क्या मार्केट उसको मान रही है, मान रही है या नहीं मान रही है। तो ये हमारे कुछ सपोर्ट्स बन गए, हाँ तो मान रही है, मतलब जो लाइन हम ड्रॉ कर रहे हैं मार्केट अगर वहां पर इस तरह से रिएक्ट करने लग जाए तो उसका क्या मतलब होता है कि ठीक है जो लेवल हम ड्रॉ करें वो सही है। तो यहाँ पर क्या हो रहा है, सपोर्ट्स सपोर्ट्स सपोर्ट और ये सपोर्ट, ठीक है। इस जगह से अब हम आते हैं सीधे फिफ्टीन मिनट के टाइम फ्रेम पर। आपको क्या लगता है अगर कोई इतना अच्छा सपोर्ट नीचे की तरफ मार्केट ने क्लोज किया हुआ है, इस जगह से अगर क्लोजिंग की है तो क्या होगा, कौन यहाँ पर है जो कि शॉर्ट नहीं कर देगा इस जगह से, क्योंकि वॉल्यूम्स के साथ ब्रेकआउट हुए हैं। आपको याद होगा आपको प्राइवेट वीडियोस में एक चैप्टर मिला था, चैप्टर नंबर टेन, जिसमें हमने सपोर्ट पर वॉल्यूम्स बढ़ने का एक वीडियो है, चैप्टर नंबर टेन आप देखोगे तो उसमें आपको बहुत अच्छी तरह समझ में आएगा। एक्चुअली उसका यूज हम लोग करते हैं एंट्री लेने के लिए, entry entry method to chapter number ten है वो। उसमें इस कॉन्सेप्ट को हमने बहुत बहुत डीप में समझाया है। किसी भी लेवल पर, जैसे कि ये अपना सपोर्ट पॉइंट है, यहाँ पर अगर मार्केट वॉल्यूम इंक्रीज कर रही है उसके क्या इंपैक्ट पड़ेंगे, अगर ब्रेकआउट कर रही है मार्केट और यहाँ पर अगर वॉल्यूम्स इंक्रीज हो रहे हैं तो क्या होगा। यहाँ पर देखिए सेम चीजें क्या है, मतलब ये बन रहे हैं सपोर्ट हमारे। सपोर्ट से क्या होता है, सपोर्ट पर जनरली लोग क्या करते हैं भाई, बाई ही तो करेंगे ना, यहाँ से बाई होगा। कौन बेवकूफ़ है जो यहाँ से शॉर्ट सेलिंग करेगा? शॉर्ट सेलिंग हो रही है, अच्छा मतलब सपोर्ट है और दूसरा शॉर्ट सेलिंग हो रही है, वॉल्यूम्स भी इंक्रीज हो रहे हैं, ठीक। इतनी ज़्यादा अगर वॉल्यूम इंक्रीज हो रही है, ये मेरे पॉइंट ऑफ एक्शन है और ये मेरी सेलिंग की कैंडल बन रही है बड़ी सी, ओके सेलिंग की कैंडल बन रही है, इतनी बड़ी वॉल्यूम भी आ रही है, अच्छा तो क्या हम सिर्फ एक कैंडल को देख करके शॉर्ट कर देंगे? ये चीज़ हमें पहले से पता है। उस वीडियो में आप देखोगे हमने क्या बताया हुआ है कि इस वीडियो के ऊपर हमें क्या करना होता है। हम यहाँ पर रिपीट नहीं करेंगे उसको, लेकिन आपको पता होगा कि इस वाली कैंडल के ऊपर करना क्या है। ये कंफर्मेशन कैंडल बन जाती है हमारी। एक्चुअली ये है ट्रैप्स। हम इससे क्या चीज़ें समझ रहे हैं, क्या हम समझना क्या चाह रहे हैं। देखिए, जब भी हमारे पॉइंट ऑफ एक्शन पर कोई भी मूवमेंट हो रहे हैं विद वॉल्यूम, चाहे वो सपोर्ट हो और चाहे हो रेजिस्टेंस, रेजिस्टेंस पर वॉल्यूम्स इंक्रीज हो रही हैं, इस तरह से वॉल्यूम्स इंक्रीज हो रही हैं, तो यहाँ पर हमें क्या करना होता है, हम लोग जस्ट वन कैंडल के मूवमेंट के ऊपर या वन कैंडल के अंदर जो वोलेटिलिटी होती है, यहाँ से हम लोग सेलिंग या बाइंग कंसीडर नहीं करते। हम लोग इसको थोड़ा सा वॉच करते हैं, देखते हैं क्या होगा। अभी हमने बताया ना कि जब हम लोग बात कर रहे हैं ट्रैप्स की, तो कुछ हम लोग बड़े पंगे लेने जा रहे हैं। ये ये हमारे आपके बस की बात नहीं कि हम इतनी बड़ी वॉल्यूम जनरेट कर दें। यहाँ पर बड़ा गेम हुआ है तो हम लोग उसको समझेंगे, क्योंकि हमारे पास पहले से पॉइंट ऑफ एक्शन निकले हुए हैं, हमें पता है मार्केट क्या करे ना। मार्केट के पास एक ये एरिया है और इस एरिया पर आकर के प्राइस बार बार रुक रहा है। एक मूवमेंट, दो मूवमेंट, तीन मूवमेंट, ये हमें दिख रहा है क्योंकि डेली आवरली आपके हायर टाइम फ्रेम से हमने मार्किंग की है। कुछ ऐसे भी तो होंगे ट्रेडर्स जो कि हायर टाइम फ्रेम को देखे नहीं होंगे, वो तो सिर्फ लेवल लोअर टाइम फ्रेम पर, अच्छा फिफ्टीन मिनट के टाइम फ्रेम पर यहाँ पर ब्रेकआउट हो रहा है, मार दो शॉर्ट सेलिंग। लेकिन आपको पता है कि हायर टाइम फ्रेम पर एक्चुअली दिस इज सपोर्ट्स, ये मेरा पॉइंट ऑफ एक्शन है। यहाँ पर कोई भी मूवमेंट होगा तो इसके मायने होते हैं और वो हमें समझना होगा। इसको बोलते हैं price action रीडिंग। वॉल्यूम्स के साथ में जब हम लोग प्राइस को मिला करके रीडिंग करते हैं तब इस तरह के कॉन्सेप्ट निकल करके आते हैं। दोनों ही टाइम फ्रेम्स को इंक्लूड करना पड़ता है, which is daily and hourly and lower time frame. एक हायर टाइम फ्रेम और एक अपना लोअर टाइम फ्रेम हो गया। तो हायर टाइम फ्रेम पर ये मूवमेंट हो रहा है। अब अगर यहाँ से मार्केट हमें डाउनफॉल दिखाती है, डाउन मूव हो गया तो ठीक है फिर, वरना क्या होगा, जैसे मार्केट ने इस जगह से मूवमेंट हम लोगों को दिखाए हैं, क्या हुआ है, एक बार ऊपर आई, एक बार नीचे गिरी मार्केट, वापस ऊपर चली गई, फिर से नीचे आई, फिर ऊपर चली गई, अगेन डाउन साइड की तरफ आई, फिर ऊपर चले गए, फिर से डाउन साइड की तरफ गिरी, फिर ऊपर चली गई, फिर से डाउन साइड की तरफ गिरी। अच्छा, सपोर्ट, सपोर्ट ब्रेक हो गया। आपको समझ में नहीं आ रहा है कि यहाँ पर क्या हो रहा है। भाई हम तो ये देख रहे हैं कि प्राइस जब जब नीचे की तरफ आए इसने जंप दिखाया ऊपर। ये देखिए, ये देखिए, यहाँ से इसने सपोर्ट ब्रेक कर दिया। रुक जाओ, सिर्फ एक कैंडल की क्लोजिंग पर हम लोग वेट नहीं करते, यहाँ पर एक्चुअली ज़रूरत पड़ती है लोगों को अपने एंट्रीज के कंफर्मेशंस की। इसीलिए हम आपसे बोलते हैं कि जो भी कॉन्सेप्ट, जो भी एंट्री के पैटर्न्स हैं उन पर ध्यान दो। सिर्फ एक कैंडल के क्लोज हो जाने पर से एंट्री नहीं हो जाती। जैसे डबल बुलिश डबल बेरिश का अपना पैटर्न है, बुलिश टॉप बेरिश टॉप का पैटर्न है, इन पैटर्न्स को यहाँ पर देखना जरूरी होता है। आप देखो यहाँ पर कौन से फॉर्मेट बन रहे हैं, कौन सी फॉर्मेशन बन रही है, है ना। वन प्लस थ्री हमने आपको बता रखा है एंट्री की फॉर्मेशन। यहाँ पर देखिए chapter number ten, chapter number nine और वन प्लस थ्री, सारी फॉर्मेशन इसी जगह पर फॉर्म हो रही है। वॉल्यूम्स भी इंक्रीज हो रही है आपकी। ये है ना सिंपल साफ साफ दिख रहा है कि ये एक ट्रैप है, सेलिंग नहीं करनी है। अब क्योंकि ये अपने लेवल से दूर है, ये काफ़ी दूर है। अब फिर से प्राइस देखिए, अब अगर ये हमें देखना है ना, आप देखना 1318.40 यहाँ पर मार्केट को वापस आने दो, क्योंकि ऐसा नहीं है अब क्योंकि मार्केट अभी चल रही है ना, तो ये नहीं कि अब कहीं पर भी हम लेवल ड्रॉ कर दें कि देखो यहाँ पर भी एक fake breakout, नहीं नहीं, हमारे लेवल एक्चुअली ये नहीं है। जिस स्क्रिप्ट को इस वक्त हम लोग रीड कर रहे हैं, यहाँ पर जो हमारे लेवल्स हैं वो ये वाले, ये हमारे पॉइंट ऑफ एक्शंस हैं। यहाँ पर हमें समझना होगा, इसी जगह पर समझना होगा। अब फिर से अगर हम लोगों को फेक ब्रेकआउट्स देख रहे हैं ना, मार्केट को नीचे उतरने देना यहाँ पर, और इस जगह पर बस आप रीडिंग्स करना। इससे पहले हम लोग कौन सा चार्ट अभी देख रहे थे, I N J, I N J. यहाँ पर देखिए क्या हो रहा है, पिन बार बंद करके अभी भी देखिए इसके अंदर रेड कैंडल फॉर्म हो रही है। बनने दो इसको, बहुत कम चांसेस हैं कि प्राइस ऊपर की तरफ जाए, नीचे ही गिर जाएगा। This is called trap. आपके लेवल के ऊपर प्राइस पूरी तरह से कंफर्म कर दे कि बाई है, बाई है, एक कैंडल क्लोज हुई, वापस देखिए मार्केट नीचे की तरफ, जैसा कि यहाँ पर हुआ ना, कहाँ गया, हम्म, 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 इस जगह पर यह हुआ ना, एक कैंडल क्लोज कर देने के बाद में सीधे मार्केट ऊपर चली गई, फिफ्टीन मिनट का टाइम फ्रेम कर लेते हैं यहाँ पर, वैसे इस जगह पर हमें दिख रहा है, क्लोज कर देने के बाद में फिर सीधे नीचे। और दोनों ही एग्जाम्पल जो हमने देखा है वो लाइव मार्केट के हैं, वो चल रहे हैं सामने। क्लास कंप्लीट हो जाने के बाद भी इसको आप देखना। वापस से सब लोग रिजॉइन करिए, कुछ हम आपको फॉर्मेशंस बताते हैं, लोअर टाइम फ्रेम की फॉर्मेशन होगी, उन फॉर्मेशंस के थ्रू कैसे हम लोग, अ, ट्रैप्स को समझते हैं, उसके ऊपर हम डिस्कशन करेंगे। चलिए सब लोग फटाक से रिजॉइन करिए, कंटिन्यू करते हैं। फॉर्मेशंस देखिए, चलिए अभी हम ये मान के चल रहे हैं कि आपका point of actions are point of actions आपके क्लियर हैं, इसके साथ आपका ठीक है ये दो पॉइंट्स क्लियर है। इसके बाद में एंट्री पैटर्न्स जो हमने बताए हुए हैं आप लोगों को, वो एंट्री पैटर्न्स आपको पता है। ये जो लाइन अभी हमने मार्क की है, हम ये मान करके चल रहे हैं कि ये मेरा डेली टाइम फ्रेम का एक पॉइंट है, डेली टाइम फ्रेम की लाइन है। आप वाली टाइम फ्रेम वाली एक्सरसाइज याद रखिएगा, जैसे हमने वहाँ पर लेवल्स आपको निकालने होते थे, हमें सेम price action चाहिए होगा यहाँ पर भी, चाहे वो डेली हो चाहे वीकली हो चाहे जो भी टाइम फ्रेम हम यूज़ कर रहे हैं, लेकिन हमें price action वही चाहिए जो कि उस वीडियो में हमने आप लोगों को क्लियर किया है, सेम price action. अभी देखिए यहाँ पर क्या होगा, एक तो होता है प्री डिफाइंड, एक होता है इन दी, या आप इसको बोल सकते हैं लाइव market. अच्छा, प्री डिफाइंड में क्या हुआ? प्री डिफाइंड का मतलब कि इनबिल्ट हो गया, ये स्टॉक्स ट्रेड करने से पहले हमें पता है क्या करना है, हमने हमने उसका price action नहीं देखा है, हमने कैन चार्ट देखा ही नहीं, और सारे मेथड ऐसे हम लोग चार्ट नहीं देख रहे हैं। हमें पता है कि पीवीजेड में जो स्टॉक आएगा उसके साथ क्या करना है, वीकली वाले स्टॉक्स उनके साथ क्या करना है, और लूजर गेनर जो स्टॉक जिस मेथड से हमने आपको बताया लूजर गेनर, वैसा नहीं सब लोग कर रहे हैं, उन वाले स्टॉक्स के साथ क्या करना है। इसके साथ में एक हम आप लोगों को और बताएंगे स्टॉक स्टॉक सिलेक्शन की टेक्निक, वो कैमरिला की होगी। कैमरिला वाला स्टॉक सिलेक्शन जो होगा, कैमरिला वाला हम कब बताएंगे आपको? कैमरिला वाला हम कल बताएंगे। कल स्टॉक सिलेक्शन का जितना भी कॉन्सेप्ट है ना आप लोगों का, हो सक काफ़ी लोगों का कंफ्यूजन भी है उसमें स्टॉक सिलेक्शन वाले में। तो कल सारे जितने भी स्टॉक सिलेक्शन के अपने मेथड्स हैं वो सारे एक एक करके सारे हम क्लियर कर देंगे। तो कैमरिला वाला कल में नया होगा। मॉरल ऑफ द स्टोरी के जितने भी मेथड्स हैं सभी में क्लियर है, सब में क्लियर है। एक होता है जो हम लोग निकालते हैं अपने लेवल्स, यहाँ पर लेवल्स इंपॉर्टेंट होते हैं, जैसे कि बुलिश कॉन्टिन्यूएशन, ठीक है। बुलिश कॉन्टिन्यूएशन से हम अपने पास लेवल निकाल लेते हैं, जो अपने स्टॉक्स के लिए हमारे पास लेवल आ जाते हैं। अभी लेवल तो आ गए हमारे पास, लेकिन उन्हें करना क्या है, क्या करें, बाइंग करें सेलिंग करें, तो वो समझ में आता है हमें रीडिंग से। रीडिंग्स लाइक लास्ट क्लास में हमने आपको बताया हुआ है, लास्ट क्लास में, लास्ट लास्ट क्लास में बताया how to read, उसमें हम लोग कैसे कैंडल और वॉल्यूम को मिला करके रीडिंग्स कर रहे हैं। ये भी ट्रेंड आइडेंटिफाई करते हैं। ओके, ये भी कॉन्सेप्ट एक साइड में रखते हैं। वापस आ जाते हैं अपनी फॉर्मेशंस की तरफ हम लोग। देखिए, हमें पता है कि पर्टिकुलर किसी एक स्टॉक में आपको शॉर्ट सेलिंग करनी है, अभी करनी है शॉर्ट सेलिंग, बट यहाँ पर जैसे ही प्राइस आपका मूव करके इस दिशा में गिरा, ऊपर की तरफ आया, ठीक है, डाउन मूव दिखाया इसने, शॉर्ट सेलिंग करनी ये याद रखिएगा, और वापस से प्राइस आपका अप साइड की तरफ चला गया, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर दो पॉइंट्स बने, एक तो यहाँ पर क्वेश्चन ये भी उठ सकता है कि अगर हमें किसी स्टॉक को शॉर्ट सेलिंग करनी है, प्राइस जैसे यहाँ पर हम शॉर्ट कर देंगे ना, ये नीचे की तरफ आया और वापस से ऊपर की साइड में गया, ये किसको पता है ऊपर जाएगा या नीचे आएगा, ये यहाँ पर हमने शॉर्ट कर दिया। देखिए शॉर्ट कर दोगे आप, लेकिन उसके पीछे की अपने रूल्स क्या बोलते हैं कि हम लोगों को यहाँ पर फॉर्मेशन से कंफर्मेशन लेनी है। जो फॉर्मेट्स हमने आपको बताए हुए हैं ना, अगर वो फॉर्मेट्स इस जगह पर नहीं बने तो यानी कि कंफर्मेशन नहीं है, हमने शॉर्ट सेलिंग नहीं की। हो सकता है प्राइस कंफर्म ना करे, पॉसिबिलिटीज हैं कंफर्म ना हो। वापस देखिए प्राइस हमारा ऊपर की तरफ गया, यहाँ से अब जब ये नीचे की तरफ आएगा ना, तब हम लोग करेंगे शॉर्ट सेलिंग। तो अब इस जगह पर कैसे कंफर्मेशन लेंगे, कैसे पता लगाएंगे कि this is fake breakout, like क्या बोल रहे थे अभी हम लोग, ट्रैप, कैसे समझेंगे उसको ट्रैप। तो देखिए इसमें कुछ फॉर्मेशंस का यूज करते हैं। एक एग्जाम्पल के लिए हम लोग फॉर्मेशन देखेंगे, सिर्फ एग्जाम्पल के लिए एक फॉर्मेशन हम लोग देख रहे हैं, वो है हमारी मदर कैंडल।
मदर कैंडल लाइक आपकी इसी जगह पर फॉर्म हो गई यहाँ पर। अच्छा, ये याद रखना, शॉर्ट करना है, और इसने एक मदर कैंडल फॉर्म कर दी। अब क्या हुआ ना, ये मदर कैंडल हमारी अपसाइड की तरफ ब्रेक हो गई, ऊपर की तरफ ब्रेक हुई। हमें करना है शॉर्ट, तो हम क्या करेंगे, किसी भी सपो-, सपोर्ट के बनने का वेट करते। जब वो सपोर्ट हमारा नीचे की तरफ ब्रेक हो जाता है तो हम लोग शॉर्ट मार देते हैं। अच्छा, ट्रैप में क्या होता है कि मार्केट आपके यहाँ पर सपोर्ट फॉर्म कर देगी, वो सपोर्ट बनाएगी, बट अगर उसे ट्रैप करना होगा, अगर उसे ट्रैप करना होगा तो इसे लाइव मार्केट में समझना, अगर उसे ट्रैप करना होगा तो प्राइस सपोर्ट ना ब्रेक करके वो रेजिस्टेंस ब्रेक कर देगी। और यहाँ पर हम लोग होते हैं ट्रैप। कभी-कभी लगता है कि क्या करें, बाई कर दें। मोस्ट ऑफ द ट्रेडर यहाँ पर बाई कर लेता है। कई बार ऐसा होता है कि वो बाई करता है, वो सही हो जाता है, उसको लगता है अरे वाह, अब, अब समझ में आ गया हमको। ये होता है ट्रैप का असली मजा। हमें शॉर्ट करना था, प्राइस बाई बोल रहा था, हमें बाई कर लिया। नहीं, वो शॉर्ट बोल, आपको शॉर्ट करना था और प्राइस बाई हो गया और आपने बाई कर लिया, तो ये आपने ट्रैप को ट्रेड नहीं किया। एक्चुअली आप जहाँ से मैं आगे उसके, अगर वाकई में आपने ट्रैप को ट्रेड करना होता ना, वाकई में ट्रैप को ट्रेड करना होता तो आप ट्रेड करते ही नहीं। हमें करनी थी शॉर्ट सेलिंग। आपने क्या देखा कि प्राइस ऊपर की तरफ भाग रहा है, आपने बाई कर लिया। अनकॉन्शियस माइंड में आप ये कॉन्शियसली आप सोच रहे हो कि हमने ट्रैप को ट्रेड किया, बट यहाँ पर हुआ क्या ना, जैसे ही मार्केट अपसाइड की तरफ ट्रैप हुई, दूसरी कंडीशन क्या बन सकती है कि प्राइस आपको अप साइड में मूवमेंटम दिखा है कि देखो यहाँ पर इसने एक फॉर्मेशन बनाई, सपोर्ट ब्रेक करने के बदले इसने रेजिस्टेंस ब्रेक कर दिया, आपने बाई कर लिया और बाई करने के साथ साथ मार्केट नीचे की तरफ आ गई यहाँ पर और ये नीचे गिर गई। अब क्या लगेगा, जो भाई साहब ये सोच रहे थे ना कि यार हमने बाई कर लिया, हमने ट्रैप को ट्रेड कर लिया, नहीं, अब इन यहाँ पर वो ये सोच रहे थे कि ट्रैप हो गए, बट अब वो खुद, अब वो ट्रैप हो चुके हैं। हमें इन दोनों में फर्क निकालना होगा। जो लाइव मार्केट में जब मार्केट चल रही होती है तो उसमें कुछ क्विक एक जो हम लोग वो लेते हैं, क्विक डिसीजन ले लेते हैं, वो नहीं करना है, क्विक मोमेंटम नहीं करना है। हमें अगर शॉर्ट सेलिंग करनी है तो शॉर्ट सेलिंग ही करनी है। यहाँ पर देखिए अब इन फॉर्मेट्स की मदद कैसे ली जा सकती है। एक बुलिश कैंडल बनी, हमें देखना है कि सपोर्ट के ब्रेकआउट नीचे की तरफ हो, प्राइस हमारे नीचे की तरफ टूटे, बट यहाँ पर इसने रेजिस्टेंस को ब्रेक कर दिया, ब्रेक कर दिया, ब्रेक कर दिया। अब अगर वाकई में इसको सेल नहीं होना तो फिर यहाँ से ऊपर की तरफ चला जाए, हम कुछ नहीं करेंगे। गलती से भी अगर ये फॉर्मेशन नीचे की तरफ आ गई तो पता है क्या होगा, यहाँ पर जैसे ही मार्केट बाई करेगी ना, क्या है, हम्म, जैसे ही यहाँ पर जिन भी लोगों ने बाई किया होगा ना, हमें इस जगह से उनके स्टॉप लॉसेस मिलेंगे। ब्रेकआउट बाई किया, यहाँ से हम लोगों को, हमें उन लोगों के स्टॉप लॉसेस मिले। समझ में आ रहा है ना जो हम क्लियर करना चाह रहे हैं। हमें ऑलरेडी से शॉर्ट सेलिंग करनी है, बट मार्केट क्या कर रही है, यहाँ पर एक फॉर्मेशन फॉर्म कर रही है, वो है मदर कैंडल की। अब मदर कैंडल क्या कर रही है, अप साइड की तरफ ब्रेकआउट दिखा रही है ताकि यहाँ पर लोग ट्रैप हों। और जैसे ऊपर की तरफ मार्केट गई, इसने डाउन साइड का मोमेंटम देखा, इसी से मदर कैंडल के लो के नीचे आकर के कर दी क्लोजिंग। ये हमारे लिए सिग्नल है। हमें इस एक ट्रैप को समझना है। यहाँ पर कहीं पर भी स्टॉक उठा करके ये ट्रैप हो रहा है वो ट्रैप नहीं, नहीं, उसके पर्टिकुलर पॉइंट ऑफ एक्शन पर जो वर्क हो रहा है ना, हमें सिर्फ उसको देखना है, सिर्फ उसको देखेंगे। अच्छा, ट्रेंड लाइन वाले जो ट्रेडर्स होते हैं ना, कि उन्हें ट्रेंड लाइन को ट्रेड करना होता है। ट्रेंड लाइन में बहुत से लोग ट्रैप होते हैं।
क्योंकि ट्रेंड लाइन अक्सर इनका नेचर ही ऐसा होता है कि ये आपको बहुत बुरा पीटती है। देखिए हाई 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 लगा देने के बाद मार्केट नीचे और वापस ऊपर की तरफ चली जाती है। क्योंकि मार्केट चल चुकी है ना, तो हमें ये लगता है कि हमने यार ट्रेंड लाइन गलत ड्रॉ की थी। एक्चुअली ये ऐसे नहीं, ये ऐसे ड्रॉ होनी थी। हाँ देखो मार्केट बन जाने के बाद में कितना अच्छा हम लोगों ने इसके ऊपर ड्राइंग की। यहाँ मार्केट चल जाने के बाद में कितनी अच्छी तरह से हम लोगों ने सपोर्ट रेजिस्टेंस बना ली। यहाँ से फिर सीधे ऊपर। अभी जो चार्ट हम लोग देख रहे थे कहाँ गया, सेम चीज़ यहाँ पर देखिए, मार्केट बन जाने के बाद में कितना अच्छे से हम लोग बता देते हैं कि ये ट्रैप था, ऊपर जाना था, फिर ये देखो ये ग्रीन कैंडल बनी थी, यहाँ पर बाई नहीं करना था, सेलिंग करनी थी। अभी गिर जाने के बाद में कितने अच्छे से बताते हैं, लेकिन अभी तो ये बना नहीं है। अब ये समझ में आ गया, जब हम लोग लाइव मार्केट में प्रैक्टिस कर रहे होते हैं ना, अब समझ में आती है चीज़ें कि एक्चुअली हो क्या रहा है। सारे सेंटिमेंट्स लगते हैं, लाइव मार्केट में प्राइस अप डाउन कर रहा है। एक्चुअली यहाँ पर हम लोगों के इमोशंस अब जुड़ते हैं जब हम लोग लाइव मार्केट में प्रैक्टिस कर रहे होते हैं, है ना। और सेम चीज़ यहाँ पर बन जाने के बाद में फिर हम लोग ट्रेंड लाइन को बहुत अच्छे से जोड़ लेते हैं, ये सही नहीं था, ये सही नहीं था, या ये सही नहीं था। तो यहाँ पर भी जब हम लोगों को ट्रैप से बचना हो, जब भी हमें ट्रैप से बचना हो, तो सबसे पहले हमारे पॉइंट ऑफ एक्शंस क्लियर होने चाहिए, ट्रेंड आइडेंटिफिकेशन क्लियर होने चाहिए, एंट्री के पैटर्न्स क्लियर होने चाहिए, ठीक है। ट्रैप में कब करती है मार्केट, हमें पता है कि हमें यहाँ से करनी है बाइंग, ठीक है। प्राइस यहाँ पर आया और वो नीचे गिर गया, नीचे गिरा ना, हमने हमें बाइंग करना था, जैसे यहाँ पर आया मार्केट ने यहाँ से हम लोगों ने क्या किया ना, बाई कर लिया। एक्चुअली यहाँ पर बाइंग के कंफर्मेशंस नहीं थे, इसने कोई भी पैटर्न अपना फॉर्म ही नहीं किया यहाँ पर बाई करने को, और आपने बाई कर लिया, आप ट्रैप हो गए। अच्छा, अब इतना हो जाने के बाद में जैसे ही हम देख रहे हैं कि प्राइस हमारा नीचे की साइड में आ रहा है, हमने शॉर्ट भी कर दिया। हमें पता है कि बाई करना है, लेकिन फिर भी हमने यहाँ पर क्या कर दिया ना, शॉर्ट कर दिया। वो जब भी ट्रेंड ट्रेंड लाइन अभी हम लोगों ने रीसेट की थी ना, तो यहाँ पर प्राइस हमारा नीचे की तरफ आया था इस जगह पर, लेकिन सेलिंग की तो कोई कंफर्मेशन दिया ही नहीं, कोई कंफर्मेशन नहीं था सेलिंग का, क्योंकि यहाँ पर सिर्फ आपका लाइन ये वाली ब्रेक हुई, आपकी ट्रेंड लाइन ब्रेक हुई और आपने शॉर्ट मार दिया, आप ट्रैप हो गए। कैसे बच सकते हैं यहाँ से? हमें पता है बाई करना है, ठीक है, आने दो यहाँ पर मार्केट को, चुपचाप बैठो, ऊपर जा रही मार्केट जाने दो, कंफर्मेशन जब तक नहीं वेट करो, प्राइस नीचे की तरफ गिर रहा है, गिर जाने दो। हो सकता है आपके ट्रेंड लाइन के नीचे मार्केट आपके एंट्री के फॉर्मेट्स फॉर्म करे, इस एक जगह पर फॉर्म करे। एक फॉर्मेशन हम आपको और बताते हैं, देखो इसको याद रखना, जैसे कि एक ये कैंडल बनी, एक ये पिन बार फॉर्म होती है और दूसरी ये वाली कैंडल बनी, तीन कैंडल्स होती हैं टोटल। इसको और हम आपको सही से बताते हैं। देखिए एक कैंडल होती है ग्रीन, इसके बाद में ये वाली जो कैंडल बन रही है ये आपकी ग्रीन भी हो सकती है और ये रेड भी हो सकती है। यहाँ पर ये कन बिल्कुल मैटर नहीं करता, इस सेंटर वाली कैंडल का कलर आपका ग्रीन है या रेड है। बट एक चीज़ जो कंपलसरी होती है इसके अंदर वो है ये लाइन, इसके अंदर रिजेक्शन होना चाहिए। यहाँ पर देखिए गलत हमने वो कर दिया, फर्स्ट वाली जो कैंडल अपनी होगी ना, फर्स्ट वाली कैंडल का कलर हमारा नेगेटिव होता है इस तरह से। इसके बाद में जो थर्ड वाली हमारी कैंडल बन रही है इसका कलर फिक्स है, ये पॉजिटिव कैंडल होती है हमारी। ये तीन कैंडल्स होती हैं। देखिए इसमें देखने वाली बात क्या है, इस वाली कैंडल के दो फॉर्मेट्स होते हैं, टोटल तीन होते हैं। जो फर्स्ट वाला होता है हम लोग उसको किसी में काउंट नहीं करते हैं, ज़रूरी नहीं होता। ज़रूरी इन द सेंस कि फर्स्ट वाला वो उसका यूज़ ही नहीं करते हैं वो, क्योंकि वीक होता है। तो सिर्फ इसमें हम लोग दो ही कैंडल्स लेकर के, दो फॉर्मेट्स लेकर के चलते हैं, सिर्फ दो फॉर्मेशन। वो दो फॉर्मेशन कौन सी होती हैं? जो हमारी थर्ड वाली कैंडल फॉर्म हो रही है, या तो ये सेंटर वाली कैंडल के ऊपर क्लोजिंग दे, सेंटर वाली कैंडल के ऊपर में अगर क्लोजिंग हो रही है और फर्स्ट वाली कैंडल के अंदर ही क्लोज कर रहा है, सिर्फ इतना मान करके चलो, ये बहुत वो हो जाएगा। सेंटर वाली कैंडल के ऊपर क्लोजिंग जरूरी है, सिर्फ इतना याद रखो। फर्स्ट कैंडल नेगेटिव, सेकंड वाली कैंडल हमारी होनी चाहिए एक रिजेक्शन के साथ में पिन बार बने, कलर रेड, रेड हो ग्रीन हो फर्क नहीं पड़ता। थर्ड वाली कैंडल की क्लोजिंग, ये कलर इसका हमेशा ग्रीन ही होगा। टाइम फ्रेम फाइव मिनट हम रखते हैं, लोअर टाइम फ्रेम पर ही इस फॉर्मेट को यूज़ किया जाता है। अगर हम लोग फॉरेक्स में काम कर रहे हैं तो उसमें फिफ्टीन मिनट रख देते हैं, बाकी स्टॉक वगैरह करना तो फाइव मिनट ही रखेंगे। थर्ड वाली कैंडल का कलर ग्रीन ही होगा, बट इसकी closing, third candle should be close higher than second candle. Second वाली कैंडल के ऊपर इसकी क्लोजिंग होनी चाहिए। अब अगर ये फर्स्ट वाली कैंडल के ऊपर भी निकला तो निकल जाए, ठीक। क्यों हमने ये बताया आपको? उसका यूज़ हम लोग अपने पॉइंट ऑफ एक्शंस पर कर सकते हैं। ये तो सब लोग बता देते हैं ना कि कौन से कैंडल क्या है, कितनी आपका बन चुका है या हो चुका है। लेकिन जब चार्ट नहीं बने होते ना, उस कंडीशन में जब हमें मार्केट को देखना होता है, तब इन टूल्स की ज़रूरत पड़ती है। जैसे ही मार्केट आपकी डाउन साइड में आए, जैसे ही मार्केट आपकी एक डाउनफॉल दिखाने लगे, इस जगह पर ब्रेकआउट हो गया और ट्रेंड लाइन के ब्रेक होने के बाद में एक रेड कैंडल यहाँ पर फॉर्म हुई, एक इस जगह से एक रेड कैंडल यहाँ पर एक फॉर्म हुई हमारी, इसके बाद में एक पिन बार बन गई इस तरह से, और मार्केट हमारी ऊपर की तरफ जाकर के क्लोज हो गई। कौन सी? सेकंड वाली कैंडल के ऊपर में जाकर के इसने क्लोजिंग कर दी, इस वाली के ऊपर। समझ गए ना? ये रिवर्सल पैटर्न बन गया, रिवर्सल पैटर्न है ये। ऊपर की तरफ मार्केट निकल रही, कंफर्मेशन लेकर के मार दो ट्रेड आप। ये होते हैं ट्रैप, एक्चुअली ये होते हैं ट्रैप। हर बार ज़रूरी नहीं है हर बार आपको ये सारी चीज़ समझ में आ जाए कि ये ट्रैप हो गया, फलाना ट्रैप हो गया, समझ में नहीं आया, ज़रूरी नहीं आप हर बार समझो ही समझो ही। मार्केट है, आपसे दस कदम आगे रहेगी हमेशा। हम लोग इसे बीट नहीं कर सकते, हम लोग बस संभल सकते हैं, इसमें संभल संभल करके चल सकते हैं। तो अपने लिए ऐसी जगह तलाशनी पड़ती है जहाँ पर हम लोग पैर रखें और चोट ना लगे। अभी हम लोग आगे की तरफ बढ़ते चले जाएंगे धीरे धीरे धीरे। जहाँ पर आप ज़्यादा दौड़ भाग करने की कोशिश करोगे ना, ज़्यादा रॉकेट साइंस इसके अंदर लगाओगे कि अब हम ऑप्शन भी कर ले, अब हम थीटा गामा फलाना ढिमकाना सब पढ़ लें, कहीं के नहीं रहोगे। मार्केट इस तरह से चल रही है, ऐसे चलती है। आपको पढ़ना पड़ेगा, आपको प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, आपको सारी चीज़ों को बारीक बारीक वे में समझना पड़ेगा। जब इधर इस वाले हम लोगों का जो अपना सेगमेंट है, इक्विटी सेगमेंट, यहाँ पर हम लोगों को सारी चीज़ें समझनी पड़ेगी। और एक्चुअली यही मैदान है जहाँ पर हम लोग समझ सकते हैं। बाकी अगर हम चाहें तो आपसे ऑप्शन वगैरह करा सकते हैं, फिर हम ये सारी चीज़ें, लेकिन आप पढ़ नहीं पाओगे कभी।
कभी नहीं पढ़ पाओ। और वहाँ हीरो ज़ीरो वाला हिसाब किताब होगा, एक महीने में आप बड़ा अच्छा पैसा बना लोगे, दूसरे महीने में उसका डबल आप गवा के चले आओगे। तो इन सब चक्करों में कभी मत पड़ना। जो चीज़ें जैसे हम बता रहे हैं उनकी प्रैक्टिस करो, इक्विटी मार्केट में प्रैक्टिस करना, सिस्टम को कभी छोड़ना मत। Continuously practice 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 practice, सिर्फ प्रैक्टिस करते रहो। जिस दिन इसमें प्रॉफिटेबल हो गए ना, दुनिया के किसी भी सेगमेंट में जाकर के ट्रेड कर देना। लेकिन अगर इसमें प्रॉफिटेबल नहीं होकर के किसी भी सेगमेंट में आप काम करने गए तो रहोगे कहीं के नहीं। ये बात याद रखना, हमारी गांठ बांध लो ये बात, वरना हो सकता है अभी आप क्लास कर रहे हो, प्रॉफिटेबल हो, दो महीने तीन महीने के बाद में प्रॉफिटेबल है, बाद में आपके अंदर से एकदम से एंजाइटी आई, अचानक से कॉन्फिडेंस पता नहीं कहाँ से ब्लास्ट हुआ, आपने जैसे ही सेगमेंट चेंज किया ना, शुरुआत में तो हो सकता है ठीक रहे, बाद में फिर आप नीचे गिरने लगोगे, फिर आप घूम फिर के यहीं पर आओगे। तो ज़रूरी है कि उस रास्ते जाओ ही नहीं। जाना है हमें, लेकिन पहले इसको संभालना है, यहाँ पर प्रैक्टिस करनी। जो जो जैसे जैसे हम आपको पढ़ाते चले जा रहे हैं, जैसे समझाते चले जा रहे हैं, तो इसकी इसकी प्रैक्टिस कर डालो और कुछ मत करना। कुछ क्वेश्चंस वगैरह हैं अभी जो चीज़ें अभी हमने बताई हैं, बाकी और कोई कॉन्सेप्ट नहीं। अभी जो भी पॉइंट्स अभी हमने बताए आप लोगों को, उसको लेकर के कोई भी क्वेश्चन है तो क्वेश्चन आंसर करिए हमसे फटाक से आप लोग। कोई भी अगर डाउट है तो उसको क्लियर कीजिए, नहीं बाकी कोई नहीं। अभी जो चीज़ हमने बताई इसको लेकर के अगर कोई डाउट है तो उसको क्लियर कीजिए हमसे। हाँ सिर्फ अभी के। कुणाल माइक म्यूट करिए अपना।
सर जी अभी जो ये फॉर्मेशन बताएं सिंगल कैंडल रिजेक्शन जो है सर अ, तो इसमें कोई वॉल्यूम भी हो- का रोल कॉल होगा सर क्या?
हम्म, नहीं इसमें वॉल्यूम नहीं देखेंगे, सिर्फ price action है, इसमें कुछ वॉल्यूम नहीं देखेंगे।
सिर्फ रिजेक्शन देखना है। सर एक एक बात और है सर, आपने हमें two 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 five candle जो पढ़ाए थे सर एंट्री मेथड, उसमें सर वॉल्यूम के बारे में नहीं बताए थे सर, बोले थे बाद में बताएंगे।
हाँ हम्म, हाँ वो अभी नहीं क्लियर कर देंगे, क्लियर कर देंगे। उसके अलावा भी बहुत सारी फॉर्मेशन है, मतलब लोअर टाइम फ्रेम पे तो काफ़ी सारी फॉर्मेशन, जैसे वीएसए है आपका, डबल बुलिश डबल बेरिश है, बुलिश टॉप बेरिश टॉप है, सिंगल कैंडल फॉर्मेशन है, रेक्स लाइन फॉर्मेशन, पे समय भी बचा हुआ है ना।
ओके। ये सब सारे बचे हुए हमारे।
हाँ ये सारे वॉल्यूम सब क्लियर करने हैं।
क्योंकि मेरे पास जो था मैं,
तो काफ़ी सारी चीज़ें जो कि हम कॉल पर डिस्कस करेंगे आप लोगों से, और बाकी एक दो जो हैं वो हम क्लास ले लेंगे आपकी।
क्योंकि टू टू फाइव कैंडल का वॉल्यूम का मैं थोड़ा डाउट थी, इसलिए मुझे प्रैक्टिस कर रहा था, क्लियर नहीं हो पा रहा था, मैंने पूछा कि आपका इसका बताना बाकी है।
हम्म वो क्लियर हो जाएंगे, उसको बिल्कुल भी टेंशन ना लो, वो सारे क्लियर होंगे एक एक करके सब।
ओके सर, बाकी सब क्लियर है, ठीक है।
हाँ Okay बिल्कुल।
Okay thank you sir.
चलिए कुणाल के अलावा किसी को कोई क्वेश्चन है? वो तो चल ही रहा है, उसको कहाँ जाना है, हमें तो लग रहा है वो बेचारा, उसकी जो हरकतें हैं वो नीचे ही आएगा वो। <laughs> आइए ये देखिए, जैसा भी हम लोगों ने एनालिसिस की थी, ऊपर की तरफ चलने के बाद में नीचे की तरफ आ रहे हैं धीरे धीरे। ये होते हैं फेक ब्रेकआउट्स। ऐसे लाइव मार्केट में आप प्रैक्टिस करो इसकी, लाइव मार्केट में देखना कितना कॉन्फिडेंस आप गेन कर ले जाओ, ठीक है। लेकिन ज़्यादा ज़्यादा से ज़्यादा जो मेहनत करनी है वो पॉइंट ऑफ एक्शन पर करना, जो हायर टाइम फ्रेम पर हमने आपको बताया हुआ है। अगर एक बार वो क्लियर हो गया तो उसके बाद में बहुत सारा काम आपका क्लियर हो जाता है। फिर तो बहुत सारी चीज़ें याद होगा, शुरुआत में हम पूरे पूरे हफ्ते का आपको टाइम देते थे कि सिर्फ ऑब्जर्वेशन करो, एक फॉर्मेशन पढ़ाई तो पूरे वीक उसकी ऑब्जर्वेशन हो रहे, उसके क्वेश्चन आंसर्स हो रहे हैं। इस तरह से कॉन्टिन्यूसली बस धीरे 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 हम लोग आगे की तरफ। डिपेंड्स, आप माइक म्यूट करिए।
Good evening sir.
Good evening.
आपने तो ये, ये जो अभी चार्ट चल रहा है ना आईएनजी का,
हम्म हम्म
आपने बताया था कि इसका ये वो लेगा, इसका पीछे का रीजन हमने तो जो पढ़ा तो है ही, इसका जो आगे का वॉल्यूम है ना, तो बड़ी बड़ी वॉल्यूम पहले जो ये ये जगह से आने से पहले का रेसिस्टेंस उसका बेस में किया कि आपने कि, उसका इसका कॉन्सेप्ट है ना, वो अभी का रिजेक्शन तीन कैंडल देख लिया तो पता चल गया है, पहले तो ग्रीन था।
हम्म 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 हम्म।
अब उसको समझने के लिए आपने ये लास्ट का वॉल्यूम का बेस लेके उसको पॉइंट आउट किया और क्या पॉइंट पकड़ के आपने बोला कि ये रिजेक्शन क्रिएट करेगा, ये fake breakout करेगा।
एक काम करिए, यहाँ पर कहाँ गया आपका
तो आपने कौन सा मास्टर कैंडल भी लिया होगा?
कुछ दिख रहा है इस जगह पर, यहाँ पर या इस जगह पर
हम्म, देखिए देखिए, एक तो हमारा ये मास्टर कैंडल है इधर का, और इसके ऊपर का सबसे बड़ा ये है ना, बड़ा वॉल्यूम दे के ब्रेक डाउन किया है।
क्या दिखा? हम्म बिल्कुल सही, हाँ। और फॉर्मेशन का क्या नाम है जो यहाँ पर बनी है?
और इधर का हमारा और वॉल्यूम कौन सा सर?
अभी हम एग्जैक्ट फॉर्मेशन पर पॉइंट आउट कर नहीं रहे हैं क्योंकि हो सकता है ये क्लास हम कल अपलोड भी करेंगे, तो इस वजह से हाँ एग्जैक्ट डबल बुलिश कहाँ दिख रही है यहाँ पर?
हम्म, ठीक है सर, याद है सर, वही यूज कर रहे हैं। डबल बुलिश लास्ट में, डबल बुलिश नीचे, हाँ हाँ देखिए देखिए
बस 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 देखिए ना वो फॉर्मेशन अपनी, और बाकी आप यहाँ पर ये जो स्विंग्स देख रहे हो ना, स्विंग के साथ साथ में वॉल्यूम्स आपके नीचे की तरफ आई है।
हम्म हम्म, समझ गया।
सेम एक्चुअली क्या है ना, ये वही है अपने डेली टाइम फ्रेम के पॉइंट ऑफ एक्शन हमने मार्क कर रखे हैं हायर टाइम फ्रेम के, सॉरी।
हम्म, हाँ वो तो समझ गया।
और प्राइस यहाँ से क्या कर रहा है, लो हाई लो हाई।
हाँ, हाई हाई हाई
ऐसे हम लोग देखेंगे तो प्राइस क्या, आ, क्या इस जगह पर कर रहा है, अपने हाई को डाउन साइड की तरफ शिफ्ट करता हुआ चला रहा है, हाई प्रोटेक्टेड, और नो जो लो है वो नए नए लो लग रहे हैं।
हाई प्रोटेक्ट करना, हाँ, ठीक है। हम्म हम्म, हाँ, लो ब्रेक कर रहा है, हाँ ठीक है।
और यहाँ पर क्या हो रहा है, एक ही रेजिस्टेंस हमारे लिए बन गया। हाँ लो, सिंपल सी चीज़ है ना, जो हम लोग हायर टाइम फ्रेम पर देख रहे हैं, वॉल्यूम्स को छोड़ दो, चलो वॉल्यूम का हम डिस्कशन ही नहीं कर रहे, सिर्फ आप प्राइस को देखो,
हम्म, हाँ अभी ठीक है।
यहाँ पर लो लग रहे हैं और highs are protected,
हम्म, hmm,
high protect हो रहे हैं। और यहाँ पर दूसरी चीज़ एक रेजिस्टेंस फॉर्म हो गया, तो क्या हो सकता है अगर इसे नीचे की तरफ जाना है तो ये एक ट्रैप होगा एक तरह से कि प्राइस देखो यहाँ पर क्या बोला ना हम, देखो रेजिस्टेंस ब्रेक कर रहे हैं, हमें बाई कर लो, आप बाई करोगे और मार्केट जैसे जैसे अपने हाई तो क्योंकि प्रोटेक्ट हो ही रहे हैं तो हाई तो ब्रेक हो नहीं रहे हैं।
हम्म, हाई टाइम फ्रेम हम्म, ऊपर जाना होता तो पहले ही जाता। हम्म,
हाँ अगर ऊपर जाना है तो इसे रेजिस्टेंस अपने ब्रेक करने पड़ेंगे, हाई ब्रेक करने पड़ेंगे, वो तो ब्रेक हो ही नहीं रहे।
हम्म, तो
और यहाँ पर क्या हो रहा है ना, नए नए लो लग रहे हैं।
एक क्वेश्चन क्यों आया कि आपने ये जो चार्ट था ना पहले, अभी तो बड़ा किया, बड़ा करके पहले करते तो समझ आता था क्लियरली।
हम्म, हम्म। हाँ
अभी चार्ट का मैं इधर का साइड ही पता चला, इसीलिए ये इधर साइड में जो चार्ट क्या हो रहा है करके भी मैंने क्वेश्चन किया है, इसलिए मैंने नहीं देखा उसका प्रॉब्लम क्या है।
हाँ
एक, इसमें एक हो रहा है, मेरा लैपटॉप अभी खराब हो गया, रिपेयर में गया है और मैं टैब से देख रहा हूँ। पहले दो होता था तो एक ही बार मैं भी इधर चार्ट में देख सकता था, इसीलिए फोकस इधर ही रहे, इसीलिए मैंने क्वेश्चन किया।
ओके हम्म, हम्म,
अभी तो ठीक है, समझ गया, बड़ा पूरा चार्ट दिख गया था, आ, याद आ गया, समझ भी आ गया फॉर्मेशन सब कुछ।
ठीक ओके ओके क्लास क्लोज करते हैं हम लोग और ट्रेड डिस्कशन हम लोग कल के सेशन में कर लेंगे। एक ग्रुप का अपना ट्रेड डिस्कशन होना है ना, तो कल हम लोग ट्रेड डिस्कशन नहीं, ये हम कल अपलोड। ओके, गुड नाइट और कल मिलते हैं।